गुजरात के नरोधा गाओं दंगों के मामले में स्पेशल कोट ने फैसला सुना दिया SIT के विशेश जज S.K. बक्षी की रिपोर्ट ने 20 अप्रेल को 68 आरोपियों को बरी कर दिया दरसल 2002 में हुए इन दंगों में 11 लोगों की मौत हो गई थी इसके बाद पुलिस ने जांच के आधार पर गुजरात की पूर्व मंत्री और बीजेपी नेता माया कोड़नानी वा बजरंग दल के नेता बाबु बजरंगी समेत 86 लोगों को आरोपी बनाया था इन 86 आरोपियों में से 18 की पहले ही मौत हो चुकी है मामले में 21 साल बाद फैसला आया है फैसला आने के बाद कई नेताओं की तरफ से इस पर प्रतिक्रिया आई है ऐसे में AI MIM प्रमुक असुदुद्दीन ओवेसी ने राहत इंदोरी की एक शायरी पोस्ट करते हुए लिखा जिधर से गुजरो धुआ बिछा दो जहां भी पहुचो धमाल कर दो तुम्हें सियासत ने हग दिया है हरी जमीनों को लाल कर दो अपील भी तुम दलील भी तुम गवह भी तुम वकील भी तुम जिसे भी चाहो हाराम कर दो जिसे भी चाहो हलाल कर दो फैसला आने के बाद आरजेटी नेता मनोज्जा ने भी बयान जारी किया उन्होंने कहा कि नरोधा में कुछ नहीं हुआ कोई नहीं मरा बस यही बात है जहिन